भारत और न्यूजिलैंड के बीच पहले टेस्ट मैच का काउंटडाउन सुरू हो चुका है लेकिन इस बार न्यूजिलैंड की टीम में एक भारती मूल का खिलारी सामिल है जिसने रोईत सर्मा और टीम इंडिया के खिलाप हुंकार भरी है या खिलारी है रचिन रविंद्र जो भले ही न्यूजिलैंड की ओर से खिलते हैं लेकिन इनकी जड़े भारत से है खासकर बेंगलूरू से जुड़ी हुई है जहां इस सीरीज का पहला टेस्ट मैच खिला जाएगा रचिन रविंद्रे ने मैच से पहले प्रेस कॉन्फरेंस में कहा कि टेस्ट मैच खिलना ह हमेशा खास होता है यहां आप पांच दिनों के लिए आते हैं और यह क्रिकेट की एक परमपरा है टेस्ट क्रिकेट का सिखर है और पारिवारिक जुड़ाओ इसे और भी महतपूर्ण बना देता है उन्होंने कहा मेरे परिवार के लोग दरसकों में होंगे और मुझे पता मेरे लिए बहुत खास अनुभव होगा दरसल रचिन रविंदरन भरे ही न्यूजिलेंड में पैदा हुए हो लेकिन उनकी जड़े भारत के बेंगलूरू सहर से हैं उनके माता पिता इसी सहर से हैं उनके दादा दादी अभी भी यही रहते हैं अब वह अपने घरेलू पर टेस्ट क्रिकेट खेलने जा रहे हैं रचन पहले भी IPL के दोरान भारत में खेल चुके हैं लेकिन उनकी अनुसार टेस्ट क्रिकेट का अनुभव कुछ अलग ही हैं उन्होंने इस मौके को खास बताया और कहा कि यहां खेल कर उन्हें काफी मज़ा आएगा अगर टेस् नुजलेंड की है इस टेस्ट सिरिच के लिए पूरी तरह तयार हैं और भारत के खिलाफ उन्होंने हुंकार भर दी है अब देखना यह होगा कि वह पहले टेस्ट में क्या कमाल दिखा पाते हैं टेस्ट क्रिकेट की हर ताजा, खबर, खिलारियों के इंटर्विव, उनकी परसनल लाइफ और हर विबादों को जनगारी पाने के लिए हमारे चैनल को फॉलो करना न भूलें